हे गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज मैं आपके लिए ना एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी लेके आई हूँ। जैसे कि पूड़ी होती है जो ना नॉर्मल आटे की पूड़ी या भटूरा या मैदे की पूड़ी, ये तो आपने कई बार खाई होगी, लेकिन आज मैं जो लेके आई हूँ वो है सूजी की पूड़ी। सिर्फ सूजी का यूज़ है इसमें। तो यहाँ पे आप ले लीजिए सूजी, मैंने डेढ़ कप के करीब सूजी ली है, आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से ले सकते हैं। नॉर्मल सूजी है, इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक और क्या करेंगे इसे मिक्स कर देंगे ताकि जो पूड़ी है ना हमारी वो प्लेन ना लगे, इसलिए हमने नमक डाला है। और यहाँ पे मैं डाल दूँगी दो चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल। आप रिफाइंड ऑयल ही डालिए, सरसों का तेल मत डालिएगा। और क्या करेंगे, इसे हम अच्छे से सूजी के साथ मिक्स कर देंगे। जैसे हम पूड़ी के लिए मोयन लगाते हैं, बस उसी तरीके से इसको मिक्स करना है। और अब क्या करते हैं, यहाँ पे गुनगुना पानी लेंगे हम और इसको हम मिक्स करेंगे। एक डो फॉर्म में इसको हमें लाना है। तो सूजी में यहाँ पे हम ना थोड़ा सा पानी ज़्यादा ही डालेंगे, क्योंकि जब सूजी होती है ना वो पानी बहुत एब्जॉर्ब कर लेती है। अब देखिए इस तरीके से ये हो गया, थोड़ा सा गीला हमने रखा है और इसे हम ढक्कन लगा के 20 मिनट तक के लिए रख देंगे। 20 मिनट हो चुके हैं और उसके बाद आप देखेंगे कि सूजी ने काफ़ी सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है। जो डो है वो थोड़ा सा टाइट हो गया है, लेकिन अभी भी क्या है ना, जो डो है वो बिल्कुल वैसा जो स्ट्रेची कंसिस्टेंसी होती है ना वैसा नहीं हुआ है। तो क्या करना है, इसे अच्छे से मिक्स करना है और आप चाहे तो इसे बोल में, परात में मसल कर सकते हैं। और मैंने इसको फ्लोर पे मसला है, तो दोनों हाथों की हेल्प से आप इसे कंटिन्यूअस पाँच मिनट तक तो मसलिए। और जब आप देखेंगे कि ये जो डो है हमारा ये अच्छा सा स्ट्रेची हो गया है। तो गाइज़ यहाँ पे ये स्टेप आपको याद रखना है कि कम से कम पाँच मिनट तक आपको इसको मसलना है। और उसके बाद आप देखिए इस तरीके की ये देखिए स्ट्रेची कंसिस्टेंसी आ गई है। इसकी जो डो है बहुत ही काफ़ी स्मूथ हो गया है, काफ़ी चिकना हो गया है। तो हम इसके ना ऐसे जो लोइयाँ होती हैं वो निकाल देंगे। जितनी भी बड़ी साइज़ की आपको चाहिए, छोटी चाहिए आप छोटी निकालिए, बड़ी चाहिए तो आप बड़ी निकालिए। तो इस तरीके से क्या करना है, मैंने सारी लोइयों को तोड़ लिया है और अब इनको हम अच्छे से मसल के इनके पेड़े बना लेंगे। ये देखिए सारे पेड़े बन के रेडी हैं और साइड बाय साइड हमने तेल भी रख दिया था गर्म करने के लिए। और अब इनको बेलते हैं। तो बेलने के लिए जैसे नॉर्मल आप पूड़ी बेलते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही बेलिए। आप चाहे तो थोड़ा सा जैसे भटूरे की शेप होती है आप वैसे भी दे सकते हैं या नॉर्मल गोल भी दे सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। और बस तेल को जो हमने गर्म करने के लिए रखा था ना उसको हाई फ्लेम पे गर्म करना है। और अब इस तरीके से पूड़ियों को उठा लेंगे और ये देखिए तेल अच्छा सा खौल गया है और यहाँ पे हम डालेंगे पूड़ी। फ्लेम हमारी हाई रहेगी यहाँ पे और जैसे ही हम इसके अंदर पूड़ी डालेंगे ना ये अपने आप ही फूल जाती है धीरे धीरे से। और अगर कहीं पे आपको लगता है कि पूड़ी पूड़ी जो है वो आपकी नहीं फूल रही है तो आप उसको जो करछी होती है ना उससे आप ऐसे ऐसे तेल इसके ऊपर डालेंगे ना तो पूरी चारों साइड से ये फूल जाएगी। और देखिए कितनी सफ़ेद, कितनी गोरी गोरी सी पूड़ी हमारी बन के रेडी है। और यकीन मानिए दोस्तों, जब आप इस तरीके से पूड़ी देंगे ना कोई भी यकीन नहीं मानेगा कि ये आपने सिर्फ सूजी से बनाई है।
और अगर जैसे आप भटूरे खाने के शौकीन हैं और मैदा थोड़ा सा डाइजेशन में प्रॉब्लम करता है तो आप इस तरीके से सूजी की पूड़ी बनाइए और मज़े लीजिए। बहुत ही इजी और इंटरेस्टिंग रेसिपी है ये। और बस एक ही ट्रिक का आपको इसको ध्यान रखना है कि जब आप इसको गूंदेंगे तो आपको इसको कंटिन्यूस पाँच छः मिनट तक लगातार इसको अच्छे से मसल मसल के गूंदना है। तो ये देखिए हमारी पूड़ियाँ बन के बिल्कुल रेडी है, सूजी की गोरी गोरी फुली फुली पूड़ियाँ, है ना। तो चलिए अब इसको सर्व करते हैं। तो सर्व करने के लिए यहाँ पे मैंने बनाई है aloo ki sabji, और जैसे वो भंडारे वगैरह में बनती है ना वैसे बनाई है। और साइड में दो पीस अचार रख दिए और पूड़ी सर्व कर दीजिए। आप इसको ब्रेकफास्ट में सर्व कर सकते हैं, लंच में कर सकते हैं, टिफ़िन में दे सकते हैं। अब मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से कितनी सॉफ्ट बनी है। इसको सर्व कीजिए। तो होप गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Till then thank you for watching.